में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान का किया उद्घाटन। विजयादशमी पर्व के अवसर पर राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने देशवासियों को दी बधाई और शुभकामनाएँ। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने शस्त्र पूजा कर विजयादशमी का पर्व मनाया। और प्रदेश भर में किया जा रहा है दुर्गा प्रतिमाओं और जोत जवारों का विसर्जन। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूँ मनीष अहलुवालिया और सबसे पहले आपको दूरदर्शन के प्रादेशिक समाचार एकांश की तरफ से दशहरा पर्व की बहुत सारी शुभकामनाएँ। और अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान का उद्घाटन किया। इस संस्थान की आधारशिला श्री मोदी ने प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा की केंद्रीय योजना के तहत अक्टूबर 2017 में रखी थी। एम्स बिलासपुर का निर्माण 1470 करोड़ रुपए से अधिक की लागत से किया गया है। ये एक अत्याधुनिक अस्पताल है जिसमें 18 स्पेशलिटी और 17 सुपर स्पेशलिटी विभाग, 18 मॉड्यूलर ऑपरेशन थिएटर और 64 आईसीयू बिस्तरों सहित 750 बिस्तर हैं। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने कहा कि हिमाचल प्रदेश ने विकास के नए आयाम तय किए हैं। इस प्रदेश ने देश में शत प्रतिशत टीकाकरण के लक्ष्य को पूरा कर लिया है।
वैक्सीनेशन का काम तो पूरे देश में चल रहा है, लेकिन आपकी जिंदगी की सुरक्षा के लिए हिमाचल देश का वो पहला प्रदेश है जिसने शत प्रतिशत वैक्सीनेशन का काम पूरा कर दिया था। होती है चलती है वाला मामला नहीं, ठान लिया है तो करके रहना है।
यहाँ बिजली पैदा होती है हाइड्रो से, फल सब्जी के लिए उपजाऊ जमीन है और रोजगार के अनंत अवसर देने वाला पर्यटन यहाँ पर है। इन अवसरों के सामने बेहतर कनेक्टिविटी का अभाव सबसे बड़ी रुकावट थी। 2014 के बाद से हिमाचल प्रदेश में बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर गांव-गांव तक पहुंचाने का प्रयास हो रहा है। आज हिमाचल की सड़कों को चौड़ा करने का काम भी चारों तरफ चल रहा है। हिमाचल में इस समय कनेक्टिविटी के कामों पर लगभग पचास हजार करोड़ रुपए खर्च किए जा रहे हैं। पिंजौर से नालागढ़ हाईवे के फोर लेन का काम जब पूरा हो जाएगा तब औद्योगिक क्षेत्र नालागढ़ और बद्दी को तो लाभ होगा ही, चंडीगढ़ और अंबाला से बिलासपुर, मंडी और मनाली की तरफ जाने वाले यात्रियों की भी सुविधा बढ़ने वाली है।
अपनी हिमाचल प्रदेश यात्रा के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कुल्लू दशहरा समारोह में भी शामिल हो रहे हैं। गौरतलब है कि ये दशहरा 11 अक्टूबर तक मनाया जाएगा। विजयादशमी पर्व के अवसर पर राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने देशवासियों को अपनी शुभकामनाएँ दी हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने अपने संदेश में कहा कि ये त्यौहार भारत की सांस्कृतिक एकता का उदाहरण है। उन्होंने आशा प्रकट की कि इस पर्व से लोगों में नैतिकता, सत्य और अच्छाई के शाश्वत मूल्यों को प्रोत्साहित करने में मदद मिलेगी। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने ट्वीट संदेश में इस शुभ अवसर पर सबके जीवन में संयम, साहस और सकारात्मक ऊर्जा के संचार की कामना की है। छत्तीसगढ़ के राज्यपाल अनुसुईया उइके और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने विजयादशमी के अवसर पर प्रदेशवासियों को हार्दिक बधाई और शुभकामनाएँ दी हैं। उन्होंने प्रदेश के लोगों की सुख और समृद्धि की कामना करते हुए कहा कि ये पर्व बुराई पर अच्छाई और असत्य पर सत्य की जीत का प्रतीक है। विजयादशमी का पर्व आज देश भर में धार्मिक उल्लास के साथ मनाया जा रहा है। शक्ति उपासना के बाद ये पर्व मनाया जाता है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने शस्त्र पूजा कर विजयादशमी का पर्व मनाया। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस का वार्षिक विजयादशमी उत्सव आज सुबह नागपुर के रेशमबाग मैदान में शुरू हुआ। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए आरएसएस के सर संघचालक डॉक्टर मोहन भागवत ने कहा कि शक्ति उपासना के बाद विजयादशमी का पर्व मनाया जाता है। उन्होंने कहा कि मातृशक्ति जो कार्य कर सकती है वह पुरुष नहीं कर सकते। उन्होंने महिलाओं को सशक्त करने की बात कही।
जो सब पुरुष कर सकता है, मातृशक्ति कर सकती है। मातृशक्ति जो सब कर सकती है वो सब काम पुरुष नहीं कर सकते, इतनी उनकी शक्ति है। और इसलिए उनको इस प्रकार प्रबुद्ध बनाना, सशक्त बनाना, उनका सशक्तिकरण करना, उनको काम करने की स्वतंत्रता देना और कार्यों में बराबरी की सहभागिता देना। दुनिया भर में जो व्यक्तिवादी और स्त्री मुक्तिवादी आंदोलन चलते हैं, उनके पांचवें फेज के बाद अब छठवां फेज चल रहा है, उसमें वो भी अपने दृष्टिकोण को अनुभवों से मोड़कर इसी रास्ते पर आ रहे हैं। और इसलिए उस मातृशक्ति के जागरण का महत्वपूर्ण काम अपने परिवार से प्रारंभ करते हुए सार्वजनिक कार्यों में, संगठन संस्थाओं में भी उसको लागू करते हुए हमको समाज के पास ले जाना पड़ेगा, क्योंकि बिना उनके सहभाग से पूर्ण समाज की संगठित शक्ति खड़ी नहीं होगी। और पूर्ण समाज की संगठित शक्ति जब काम करने लगेगी तब अपने देश के नवोत्थान के सारे प्रयास पूर्ण सफल होंगे, तब तक नहीं होंगे।
नागपुर में आयोजित विजयादशमी उत्सव में मुख्य अतिथि प्रसिद्ध पर्वतारोही संतोष यादव रहीं। उन्हें दो बार माउंट एवरेस्ट की चोटी पर चढ़ने का गौरव प्राप्त है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने आज रायपुर स्थित अपने निवास में सशस्त्र पूजा कर विजयादशमी का पर्व मनाया। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि ये पर्व हमें अपने अहंकार और बुराई को समाप्त कर अच्छाई और सत्य की राह पर चलने की सीख देता है। इधर रायपुर के देवपुरी में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की ओर से शस्त्र पूजन कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इसमें संघ के छत्तीसगढ़ प्रांत प्रमुख ऋषि बारले के साथ ही सह कार्यवाहक टोपलाल वर्मा भी उपस्थित थे। इस अवसर पर टोपलाल वर्मा ने कहा कि विजयादशमी के दिन आरएसएस की स्थापना की गई थी, इसीलिए इस दिन शस्त्र पूजा की जाती है।
अपने यहाँ विजयादशमी की परंपरा सन 1925 इसके स्थापना दिवस से प्रारंभ हुई है और तब से यह निरंतर चल रही है। डॉक्टर केशवराव बलीराम हेडगेवार जी ने इसके संघ की स्थापना की थी और विजयादशमी के दिन ही उन्होंने स्थापना की थी, इसलिए यह कार्य, यह उत्सव हम विजयादशमी के रूप में मनाते हैं।
राजधानी के पुलिस लाइन में स्थित शस्त्रागार में दशहरे के मौके पर एसएसपी प्रशांत अग्रवाल ने शस्त्रों की पूजा की।
विजयदशमी का पर्व बुराई पर अच्छाई की जीत का पर्व माना जाता है और इसके विजयदशमी के दिन शस्त्रों की पूजा का एक की परंपरा हमेशा से रही है। उसी के क्रम में आज हम लोगों ने शस्त्रों की पूजा और माँ काली की पूजा अर्चना की है। इसके साथ ही हम पुलिस विभाग के लिए सुख, शांति और सफलता की कामना करते हैं।
वहीं कोरबा जिले में भी पुलिस अधीक्षक संतोष सिंह ने शस्त्र पूजा कर जिले में अमन और शांति की कामना की है। श्री सिंह ने कहा कि पुलिस विभाग के लिए विजयादशमी का दिन विशेष होता है। आज के दिन शक्ति के प्रतीक शस्त्रों की पूजा की जाती है। प्रदेश के विभिन्न जिलों में भी पुलिस विभाग के अधिकारियों ने शस्त्रों की पूजा कर अमन और शांति की कामना मां आदिशक्ति से की है। विजयादशमी देश भर में हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है और बुराई के प्रतीक के रूप में इस दिन रावण का दहन किया जाता है। वहीं भिलाई में केरल समाज के लोगों ने आज तीन वर्ष से लेकर छह वर्ष तक के बच्चों के लिए विद्या आरंभ कार्यक्रम का आयोजन कर बच्चों की पढ़ाई लिखाई की शुरुआत की। अयप्पा मंदिर में आज समाज के लोग काफी संख्या में उपस्थित थे। मंदिर के पुजारी ने विधि विधान के साथ बच्चों का विद्या आरंभ करवाया। कार्यक्रम के आयोजक अयप्पा सेवा संघ के महासचिव सुरेश कुमार पिल्लई ने बताया कि मंदिर के पुजारी ने पूरे विधि विधान के साथ इन बच्चों का विद्या आरंभ कर कार्यक्रम संपन्न किया। अयप्पा सेवा संगम के पूर्व महासचिव सुरेश कुमार पिल्लई ने बताया कि देवी दुर्गा नौ दिनों तक विभिन्न रूपों में रहने के बाद दसवें दिन सरस्वती का रूप धारण करती हैं और इसी वजह से आज के दिन छोटे बच्चों की विद्या आरंभ की परंपरा है।
में नौ दिन का पर्व मनाया जाता है। उसी तारतम्य में आज के दिन भिलाई अय्यप्पा सेवा संगम सेक्टर टू में विद्यारंभ का कार्यक्रम रखा गया है। विद्यारंभ में ये मान्यता है कि नौ दिन जो है देवी अलग अलग रूप में रहती है और आज दशमी के दिन आज वो सरस्वती का, माँ सरस्वती के रूप में रहती है। तो आज के दिन छोटे बच्चे जो है तीन साल के बड़े बच्चों को आज के दिन विद्यारंभ पंडित जी अपने गोद में बिठा के सोने की अंगूठी से उनके जीप में ओम हरि गणपताय नामा लिख के विद्या का शुरुआत करते हैं ताकि वो आगे बच्चे अपने अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते रहे। और छोटे तीन साल के बड़े बच्चे जो हैं अपने घरों में चावल में फूल तुलसी ये सब रख के अक्षर लिख के ही वो शुरुआत करते हैं। आज के दिन भिलाई के हो या केरल में हो, सभी बच्चे जो है वे इस कार्यक्रम को करते ही हैं। उसके बाद ही वो अपना पढ़ाई का कार्य शुरू करते हैं।
इस अवसर पर मंदिर में आने वाले सभी श्रद्धालुओं को प्रसाद वितरण भी किया गया। शारदीय नवरात्र के अंतिम दिन कल प्रदेश में कई जगहों पर भोग भंडारे का आयोजन किया गया। वहीं आज भी जगह-जगह दुर्गा प्रतिमाओं और जोत जवाने का विसर्जन किया जा रहा है, जिसमें श्रद्धालु बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं। रायपुर में देवी मंदिरों और घरों में विराजित जोत जवारा विसर्जन के लिए भक्तों ने विसर्जन यात्रा निकाली। इस दौरान सड़कों पर भक्ति उल्लास का वातावरण देखते ही बन रहा है। इसी प्रदेश, इसी तरह प्रदेश के अन्य जिलों में भी दुर्गा प्रतिमाओं का विसर्जन किया जा रहा है। और अब कुछ खबरें जिलों से।
दुर्ग जिले में अपर कलेक्टर पद्मिनी भोई ने राजस्व अधिकारियों की बैठक ली और अभिलेखों को दुरुस्त करने के निर्देश दिए। उन्होंने पटवारियों को मुख्यालय में रहने और लोगों की समस्याएँ हल करने के निर्देश दिए हैं। अपर कलेक्टर ने समय पर कार्य पूरा नहीं करने वाले तहसीलदारों को कारण बताओ नोटिस जारी किया। जगदलपुर के परचनपाल में एनसीसी बालिका बटालियन का आठ दिवसीय शिविर आयोजित किया गया, जिसमें कैंप में होने वाली गतिविधियों में मैप रीडिंग, फायरिंग, ड्रिल, जमीनी कला और युद्ध कला तथा अग्निवीर भर्ती के तैयारी के बारे में बताया गया। कैंप में साफ सफाई के लिए कैडेट्स को प्रेरित किया गया। बिलासपुर उच्च न्यायालय के न्यायमूर्ति दीपक कुमार तिवारी ने केस काल में करीब डेढ़ करोड़ रुपए की लागत से बनने वाले व्यवहार न्यायालय भवन का भूमि पूजन किया। इस अवसर पर श्री तिवारी ने कहा कि संविधान में निहित प्रावधानों के तहत सबको न्याय प्रदान करना जरूरी है। और बुलेटिन के अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री ने आज हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान का किया उद्घाटन। विजयादशमी पर्व के अवसर पर राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने देशवासियों को दी बधाई और शुभकामनाएँ। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने शस्त्र पूजा कर विजयादशमी का पर्व मनाया। और प्रदेश भर में किया जा रहा है दुर्गा प्रतिमाओं और जोत जवारे का विसर्जन। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।